तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल undefeatedfantasycricket में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि हमारा जो ये चैनल है वो फैंटेसी से रिलेटेड है और फैंटेसी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, यानी Dream11 के मोस्टली मैचेज हम लोग यहाँ पर कवर करते हैं और जो भी मैचेज हम लोग यहाँ पर कवर नहीं कर पाते ना भाई, वो सारा कुछ डिटेल्स वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको Telegram पे इन्फॉर्म करता हूँ, ठीक है। क्योंकि सब मैच तो पॉसिबल है नहीं कि मैं अपने YouTube चैनल पर कवर कर पाऊँ। मैं कितने से मतलब देखो हार्डली मैं कितने से कितने वीडियो मैं आपको एक दिन में दे सकता हूँ, दो से तीन या तीन से चार, ठीक है। तो बाकी सारे जो लीग लीग वगैरह होते हैं ना मैचेज के, ठीक है, तो वो हम लोग अपने Telegram चैनल पे कवर करते हैं। तो वहाँ पर कैसे जुड़ना है और ये जो मैच होने वाला है सऊदी अरबिया और कतर के बीच में, ये आपके लिए देखो ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट वाला मैच है और इसमें आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। क्यों करना है मैं जब आपको ये वीडियो पूरे डिटेल से बताऊंगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं कि हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो ठीक है, टीम न्यूज़ दूंगा, दोनों टीमों से कोई प्लेयर नहीं खेलने वाले हैं या फिर कुछ खेलने वाले हैं वो पहले मैं आपको बताऊंगा। इंजरी अपडेट क्या रहने वाला है, प्लेइंग इलेवन दूंगा, दोनों टीमों के जो इलेवन प्लेयर के स्क्वाड रहने वाले हैं विद बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको डिस्कस करूंगा। टीम कंपेरिजन देने वाला हूं कि दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, वीक टीम कौन सी है, ताकि हम लोग जब Dream11 का टीम डिस्कस करेंगे ना तो फिर वहाँ पर हमें बनाने में थोड़ा आसानी पड़ेगा। तो इस बेसिस पे हम लोग थोड़ा देख करके चलेंगे। यहाँ से देख लेंगे best performing bowler and batsman, कौन से बॉलर आपको परफॉर्म करके दे सकते हैं, कौन से बैट्समैन परफॉर्म करके दे सकते हैं, तो यहाँ से आप देख करके चलना। उसके बाद बात कर लेते हैं, डिस्कस करेंगे best captain and vice captain. जब हम लोग लास्ट में Dream11 का टीम डिस्कस करेंगे ना तो तीन से चार प्लेयर आपको ऐसे बताएंगे जो कि आपके कैप, बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए आपके अच्छी चॉइसेज रहेंगे, small league plus grand league दोनों के लिए, ठीक है। तो यहाँ से देख करके आप चलना गाइज। तो गाइज अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि अब हमारी अपकमिंग वीडियो कौन-कौन सी आ रही है और कौन-कौन सी लीग हम अपने Telegram चैनल पे फॉलो कर रहे हैं। एक तो सीफील्ड शील्ड है जो कि चार दिन का टेस्ट है, कल सुबह में मैच है। अगर उससे पहले अगर आप वीडियो देख रहे हो तो ये देख सकते हो, ऑस्ट्रेलिया में चल रहा है और टेस्ट वगैरह होता है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जैसे कि चल रहा है वो भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया वनडे कप है वो भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं। डब्ल्यू बी बी एल है, वोमेन बिग बैश लीग जो कि अभी चल रहा है वोमेन वाले, तो वो भी हम लोग कवर कर रहे हैं। तो यहाँ से आप देख करके चलना। अफगानिस्तान वनडे कप चल रहा है तो ये भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं गाइज। तो यहाँ से आप देखते चलना, समझते चलना, ताकि मैं आपको पूरे अच्छे तरीके से समझा पाऊँ और I hope आपको समझ में भी आएगा। मैं उस लेवल का स्टैट्स आपको डिस्कस करके दूंगा कि आप खुद से भी टीम क्रिएट करना सीख जाओगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैंने आपको सारा कुछ दे दिया, सारा कुछ वीडियो समझा दिया, टोटल चीज़ आपको समझ में आ गया। अब आपको फाइनल टीम वगैरह मिलेगा कहाँ पर, तो मेरे Telegram पे। कहाँ से आप जुड़ोगे मेरे Telegram पे, दो तरीका है। एक तो है कि जहाँ से आप वीडियो देख रहे हो उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाना, ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, उस पर डायरेक्टली क्लिक करके डायरेक्ट हमारे चैनल पे जुड़ सकते हो, या फिर सर्च कर लेना undefeatedfantasycricket, जो कि हमारा YouTube चैनल का नाम भी यही है, Telegram चैनल का नाम भी यही है। तो बिल्कुल जाकर के आप जुड़ सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपका भाई सारा कुछ देखेगा, सारा काम मेरे ऊपर छोड़ दो। देख लो भाई साहब, अब एक इकतालीस हो रहा है, सॉरी अड़तालीस हो रहा है, मैं रात के दो बजे वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ आपके लिए। तो बस आप सपोर्ट करते रहो, बस ऐसे ही सपोर्ट अपना प्यार दिखाते रहो, बाकी मैं करता रहूँगा। अब चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो वगैरह कर सकते हो। अब हम बात करते हैं कि आप जिस काम के लिए अब आए हो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। men's T twenty Asia qualifier जो चल रहा है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं ये, ठीक है। और किस ग्राउंड पे मैच खेला जाना है, West End Park International Stadium Qatar की राजधानी दोहा में ये मैच आपको खेलता हुआ नजर आने वाला है। अगर हम यहाँ से बात करेंगे कि ये कब मैच है, तो कल है मैच भाई साहब, ये 28 अक्टूबर 2021 को, सॉरी यहाँ पर तीन नहीं है, तीन बज के चालीस मिनट पे ये मैच है दोपहर में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, साढ़े तीन बजे का अलार्म सेट कर लेना है, अभी ही आप जा कर के सेट कर लो अपने मोबाइल में, और मैं आपको साढ़े तीन बजे अपडेट कर दूंगा अपने Telegram Channel पे, तो इसके लिए बेफिक्र रहना आप, ठीक है। तो आप जाकर के जुड़ सकते हो, कैसे जुड़ना है मैंने आपको बता रखा है। और यहाँ पर पिच रिपोर्ट, ये देखो पिच रिपोर्ट ये रहने वाला है बॉलिंग फ्रेंडली। अब ऐसा क्यों है मैं बताता हूँ। क्लाउड्स के बारे में बात करेंगे, यहाँ पर क्लियर स्काई ये रहने वाला है, कोई आपकी बारिश की संभावना इस मैच में आपको देखने को नहीं मिलेगी। देखो यहाँ पर बॉलिंग फ्रेंडली पीछे विकेट ज़्यादा गिरते हैं, बॉलर को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट देखने को मिलता है, इसी वजह से यहाँ पर 126 ही स्कोर है एवरेज स्कोर। तो यहाँ पर आप देख करके चलना, ठीक है। ज-, देखो मुझे पता चल गया है कि पिच रिपोर्ट यहाँ पर बॉलिंग फ्रेंडली है, तो हम लोग बॉलर को थोड़े ज़्यादा अपनी टीम में ट्राई करके चलेंगे। अगर हम बात करेंगे इंजरी अवेलेबिलिटी न्यूज़, न्यूज़ के बारे में, तो दोनों टीमों ने अभी तक कोई स्क्वाड अनाउंस किया नहीं है। जैसे ही कोई दोनों टीम अनाउंस करती है, मैं आपको फटाक से फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको Telegram पे बता दिया करूँगा। टीम स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे कि किसके जीतने के चांसेस कितने ज़्यादा हैं, तो 60% चांसेज हैं सऊदी अरबिया के और 40% चांसेज हैं कतर के जीतने के, ठीक है। तो यहाँ से देख करके चलना, ऐसा क्यों है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि सऊदी अरबिया के जीतने के परसेंटेज चांसेज हाई क्यों हैं, वो मैं पहले बता देता हूँ आपको। टीम कंपेरिजन में देखेंगे कि जो लास्ट तीन चार मैचेज, दो मैचेज खेले गए हैं, उसमें क्या परफॉर्मेंस रहा है दोनों टीमों का। तो यहाँ से देखो सऊदी अरबिया दो मैच खेली है, दोनों विन करके आई है, तो समझ सकते हो किस लेवल के इस टीम के प्लेयर होंगे और किस लेवल की टीम है, ठीक है। ये अभी तक दो मैच खेली है, एक भी एक भी मैच हारी नहीं है। कतर दो मैच खेली है, एक मैच हारी है और एक मैच विन की है, ठीक है, लॉस फिर विन, ठीक है। तो यहाँ से आप देख करके चलना। तो जो सऊदी अरबिया की टीम है कतर के कंपेयर में थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम आपके लिए बन जाएगी। अगर हम बात करेंगे कि दोनों के बीच में अभी तक कितने मैचेस खेले गए हैं आपस में, तो अभी तक एक भी मैच खेला नहीं गया है इस दोनों के आपस में मैचेज, तो उसके बेसिस के बात करना अभी बेवकूफ़ी होगा, तो उसके बारे में हम लोग बात नहीं करने वाले हैं। प्रेडिक्टेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में अगर यहाँ पर बात करेंगे सऊदी अरबिया और कतर के बीच में कि दोनों टीमों के प्लेयर कौन से रहने वाले हैं, कैप्टन कौन है, विकेट कीपर कौन है, विथ बैटिंग ऑर्डर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पहले हम लोग सऊदी अरबिया के प्लेइंग इलेवन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से देखो, यहाँ से साजिद चीमा, फैजल खान, अब्दुल गफार, इमरान अरीफ, अब्दुल वाजिद, इश्तियाक अहमद, जियानुल अब्दीन, इमरान यूसुफ, सरफराज भट्ट, अमीर शहजाद और मोहम्मद शेख, ये आपको खेलते हुए नजर आएंगे। और जो ये मैंने लिखा है ना playing eleven with batting order है गाइस, यही बैटिंग ऑर्डर भी इनका रहने वाला है। तो यहाँ से देख करके चलना। इस टीम के कैप्टन हैं अब्दुल गफार और विकेट कीपर सेक्शन से आपको आएंगे सरफराज भट्ट। और देखो कुछ प्लेयर के इंड में मैंने स्टार लगा रखा है, ये नोटिस करना आप, ठीक है।
स्टार का मतलब क्या है, इस स्टार का मतलब ये है कि इस टीम के ये प्रमुख बॉलर हैं, ठीक है। इनके तरफ से इंपॉर्टेंट बॉलर हैं जो आपको हर मैच में बॉलिंग कराते हुए नजर आएंगे और विकेट लेते हुए भी नजर आएंगे, ठीक है, कंपेयर टू अदर प्लेयर। और चार ओवर का टी ट्वेंटी में स्पेल होता है तो ये आपको चार ओवर कंप्लीट करते हुए नजर आएंगे। अगर चार ओवर नहीं करते आएंगे तो तीन ओवर तो जरूर आपको डालेंगे। तो स्टार वाले प्लेयर पे थोड़ा आप देख करके चलना। अब इनके जो रिसेंट परफॉर्मेंस है एक, एक दो मैचेज के, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ से देखते चलना और उस बेसिस पे हम लोग Dream11 का टीम क्रिएट करेंगे। साजिद चीमा है, पहले मैच खेला उन्होंने जीरो रन, दूसरे मैच में फिफ्टी टू रन। मैं कहूँगा एवरेज परफॉर्मेंस है, ठीक है। एक मैच में चल रहा है बंदा, एक मैच में नहीं चला है, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके देगा। आपकी टीम में जगह फिक्स है इनका। Small league plus grand league दोनों में आप रोटेट करके चलना। फैजल खान है इकतालीस रन प्लस एक विकेट, पहले इनिंग में पहले मैच खेले थे उसमें दो ओवर बॉलिंग किए थे, इकतालीस रन करके एक विकेट निकाला था। तो बंदा बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा और दूसरे मैच में सिर्फ बैटिंग से पॉइंट दिया था सैंतीस रन का। तो ठीक ठाक पिक बनेगा आपके लिए, जरूर ट्राई करके चलना। अब्दुल गफार के बारे में अगर हम बात करेंगे भाई यहाँ से, तो पहले मैच में तैंतीस रन, दूसरे मैच में सोलह रन और इस टीम के कैप्टन भी हैं, तो थोड़े से आप देख करके चलना। एवरेज परफॉर्मेंस है इनका, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ट्राई करना होगा तो कर सकते हो। इमरान आरिफ के बारे में बात करेंगे, इनके एंड में भी स्टार लगा रखा है, तो बाईस रन एक विकेट, चार ओवर पूरा कंप्लीट करता हुआ नजर आएगा ये बंदा। और यहाँ पर भी चार ओवर कंप्लीट करता हुआ नजर आया है, तो आठ रन दो विकेट यहाँ पर निकाला है। तो ये आपको हर मैच में विकेट प्लस रन स्कोर करके देगा, तो इनको जरूर ट्राई करके चलना। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छी चॉइसेस रहने वाले हैं, ग्रैंड लीग के लिए भी अच्छे चॉइसेस रहने वाले हैं। अब्दुल वाहिद के बारे में बात करेंगे तो जीरो रन एक विकेट, दस रन दो विकेट, यहाँ पर तीन ओवर करता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर चार ओवर, तो मतलब अपना कंप्लीट ओवर डालता हुआ ये नज़र आ रहा है हर मैच में, ठीक ठाक ओवर करते हुए नजर आएगा। तो जो ज़्यादा बॉलिंग करेगा विकेट भी उसी को मिलेगा, तो इनको ट्राई करके आप चल लेना। इश्तियाक अहमद के बारे में बात करेंगे तो चार ओवर में एक विकेट, चार ओवर में एक विकेट, बंदा दोनों मैच में चार चार ओवर डाला है बॉलिंग और आप दोनों मैच में एक विकेट भी मिला है, तो इनको जरूर ट्राई करके चलना। अब हम लोग बात करेंगे जैन उल अबिदीन के बारे में। ये इनके एंड में भी स्टार लगा रखा है, चार ओवर में एक विकेट, यहाँ पर भी चार ओवर डाल रहा है और यहाँ पर दो विकेट निकाला है बंदे ने, ठीक है। तो ये भी आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके देंगे, जरूर ट्राई करके चलना है स्मॉल लीग की टीम में भी और ग्रैंड लीग की टीम में भी। इमरान यूसुफ के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर तीन ओवर में एक विकेट, यहाँ पर तीन ओवर में जीरो विकेट, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, but compare to other player इनका थोड़ा सा रिकॉर्ड आपको कम देखने को मिलेगा, तो इनको आप ट्राई करना चाहते हो तो कर लेना, नहीं चाहते हो तो मत चलना। अगर हम विकेट कीपिंग सेक्शन से देखेंगे तो यहाँ से सरफराज भट्ट मिलेंगे, बट दोनों मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं आया, तो मैं इनको ट्राई करने का आपको सजेशन नहीं देने वाला हूँ। अमीर शहजाद हैं, इनका भी कुछ खास नहीं है स्टैट्स। मोहम्मद शेख है, इनका भी कुछ खास स्टैट्स नहीं है। आप चाहो तो ये तीनों को ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना, सिर्फ वो भी सिर्फ एक एक टीम में। इनका भी कुछ खास मुझे लगा नहीं है स्मॉल लीग के टीम के लिए उस्मान कुदैसी का, ठीक है। तो आप यहाँ से इनको भी मत ही ट्राई करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इनके टीम से देखो अब इंपॉर्टेंट कौन कौन से प्लेयर रहने वाले हैं वो मैं पहले आपको बताता चलता हूँ। यहाँ से देखो साजिद चीमा है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। फैजल खान है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अब्दुल गफार को मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो, सिर्फ आपको बैटिंग से पॉइंट देने वाले हैं। आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे इमरान आरिफ, अब्दुल वाहिद, इश्तियाक अहमद, ये तीन प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हैं, जरूर ट्राई करके चलना भाई। अब्दुल वाहिद, इमरान अरीफ और इश्तियाक अहमद, ठीक है। जैनुल आबिदीन, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, तो इनको भी आप ट्राई करके चलना। तो इनके टीम से आपके कम से कम पाँच से छः प्लेयर आपको जरूर रोटेट करके चलना है, जो कि आपको हमेशा परफॉर्मेंस करके देंगे। तो गाइज अब देखो, आगे वीडियो को बढ़ाने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लग रही है और आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो यार। लाइक से क्या होता है कि मुझे मोटिवेट मिलता है ताकि मैं आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो क्रिएट करता हूँ, अच्छे से अच्छे कंटेंट वगैरह देने का कोशिश करता हूँ, ताकि आपको अच्छे समझ में आए, अच्छा से आपकी टीम क्रिएट कर पाओ, ठीक है। तो लाइक ज़रूर करो हमारे वीडियो को, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर देना, क्योंकि 24 घंटे के अंदर अंदर मैं किसी न किसी मैच का टीम वगैरह आपको प्रोवाइड करा ही देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप देख लेना, और विश्वास नहीं है तो आप जाकर के देख सकते हो हमारे YouTube channel पे आपको मिल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं कतर के बारे में। यहाँ से कतर का प्लेइंग इलेवन मैंने लिख रखा है यहाँ पर, यहाँ से देख लो, और यही बैटिंग ऑर्डर भी इनका रहने वाला है। देखो यहाँ से कंप्लीटेड ओवर डालते हुए कौन नजर आएंगे, कैप्टन तो यहाँ से इकबाल हुसैन है, विकेट कीपर से मोहम्मद रिजलान मिलेंगे। यहाँ से चार चार ओवर डालता हुआ नजर आएगा ज्ञान मुनावीरा, मोहम्मद मुराद, इकबाल हुसैन, मोहम्मद तनवीर। ये आपको चार चार ओवर कंप्लीट करते हुए नजर आने वाले हैं। चार नहीं डालेंगे तो तीन जरूर डालेंगे। अब इनके रिसेंट परफॉर्मेंस देख लेते हैं कि क्या परफॉर्मेंस रहा है। एंड्री बेरेंगर हैं, ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके देंगे, बट स्मॉल लीग के लिए मैं बोलूँगा नहीं, ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना। कमरान खान स्मॉल लीग के लिए प्लेयर है नहीं, दो मैच में आठ रन जीरो रन, कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना इनको, ठीक है। ईमान लियांगे हैं, इनका भी कुछ खास स्टैट्स है नहीं, एक रन बारह रन का पारी खेला है, तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना। मोहम्मद रिजलाना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे विकेट कीपर सेक्शन से, तो मस्ट पिक रहेंगे, इनको जरूर ट्राई करके चलना। चौबीस रन बासठ रन ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, तो जरूर ट्राई करके चलना। फिर यहाँ से मोहम्मद तनवीर हैं, पहले मैच में पच्चीस रन एक विकेट, दूसरे मैच में बीस रन एक विकेट। पहले मैच में चार ओवर पूरा बंदा बॉलिंग करता हुआ नजर आया था, दूसरे मैच में दो ओवर डाला था, ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके आपको देगा। जाहिर इब्राहिम है, तैंतीस रन पंद्रह रन जीरो विकेट, तो ये भी आपके लिए ठीक ठाक पिक है, बट एक ही ओवर बॉलिंग करता हुआ नजर आएगा आपको बंदा ये, तो सिर्फ इससे आप एक्सपेक्ट करना है कि आपको बैटिंग से ही पॉइंट देने वाला है। अगर हम बात करेंगे यहाँ से इकबाल हुसैन के बारे में, तो यहाँ से तेरह रन एक विकेट, यहाँ से बाईस रन तीन विकेट, तो ये भी बंदा आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करके देगा, बैटिंग प्लस बॉलिंग, और चार ओवर का पूरा कंप्लीट बॉलिंग करते हुए भी नजर आएगा, तो इनको जरूर ट्राई करके चलना। मोहम्मद मुराद हैं, स्मॉल लीग के लिए मुझे खास प्लेयर लगते नहीं है, पहले मैच में तो बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं दी गया, दूसरे मैच में तीन रन प्लस जीरो विकेट दो ओवर बॉलिंग करते हुए, तो कुछ खास इनका स्टैट्स है नहीं। ज्ञान मुनावीरा भी कुछ खास मुझे प्लेयर लगते नहीं है, ग्रैंडली में ही रोटेट करना आप। मोहम्मद नदीम है, देखो इस मैच में चार ओवर बंदा ने बॉलिंग किया और चार विकेट निकाल लिया, ठीक है। तो एक मैचेज के बेसिस पे आप इनको ट्राई नहीं कर सकते हो अपने टीम में, तो मैं अभी के लिए स्मॉल लीग के लिए तो आपको नहीं बोलूँगा, बट अगर आप चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में कैप्टन इनको जरूर ट्राई करना। मुसावर शाह हैं, कुछ खास इनका स्टैट्स मुझे लगा नहीं है, तो मैं बोलूँगा देखो भले ही ये बंदा चार ओवर पूरे कंप्लीट करता हुआ नजर आएगा, बट मैं इनको ट्राई नहीं करूँगा क्योंकि फर्स्ट मैच में इनको बैटिंग प्लस बॉलिंग कुछ दिया नहीं गया था। तो देखो इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट पिक कौन कौन से रहने वाले हैं वो पहले मैं बता देता हूँ। यहाँ से तो तीनों ओपनर आपको काम नहीं आने वाले हैं।
रिजलान है, इनको ट्राई करना, तनवीर हैं, ज़ाहिर इब्राहिम को चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से देखो रिजलान, तनवीर और यहाँ से बात करेंगे इकबाल हुसैन जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे आपके लिए स्मॉल लीग में as well as grand league के लिए भी, तो इनको ट्राई करके आप चल सकते हो। फिर बाकी नीचे से मुझे कुछ खास लग नहीं रहे हैं, अगर आप चाहते हो तो मोहम्मद नदीम को ट्राई कर सकते हो, वरना आप छोड़ सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि आप फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगा, तो वहाँ पर जुड़ना मत भूलिएगा गाइस। कैसे जुड़ना है मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर जुड़ जाना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, या फिर सर्च करके undefeatedfantasycricket, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपको नहीं लगेगा, सारा काम आपका भाई देखने वाला है। और आपको हमारी थोड़ी सी भी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए वही है और मुझे मालूम है आपको वीडियो ये पसंद आया है और आप लाइक करके ही जाओगे, अपने भाई को सपोर्ट करोगे, आगे ग्रो कराओगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि आपके बिना मैं कुछ नहीं हूँ, अगर आप हो तो मैं हूँ, आप नहीं तो मैं कुछ नहीं। तो बस आप ही के सपोर्ट से मैं ग्रो करूँगा और आप मुझे मालूम है कि आप सपोर्ट करोगे इसलिए मैं कर रहा हूँ। So please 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 keep supporting our channel, our Telegram और our YouTube channel, सारा जगह सपोर्ट कर दो, फैला दो, ठीक है, अपने भाई को। तो अब हम लोग चलिए Dream11 का टीम डिस्कस करते हैं। अब मैं ले चलता हूँ आपको Dream11 App पे और वहाँ पे डिस्कस करेंगे कौन से प्लेयर को लेना है, किससे छोड़ना है। तो गाइज अब हम लोग Dream11 का टीम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से देखो खेलते हुए नज़र तो यहाँ पर आपको तीनों रहेंगे, ठीक है, नीचे से ये दोनों प्लेयर खेलते हुए नजर नहीं आएंगे, बट यहाँ से सिंपल चॉइस आपके लिए रहेंगे मोहम्मद रिजलान, इन्हीं को ट्राई करके चलना है एट एनी कॉस्ट, किसी भी कीमत पर, ग्रैंड लीग में भी स्मॉल लीग में भी। बैटिंग सेक्शन पे आ जाते हैं। यहाँ से देखो आपके लिए कौन कौन से पिक रहने वाले हैं। यहाँ से देखो जाहिर जहीरुद्दीन इब्राहिम है, इनको आपको ट्राई करके चलना है, सॉरी यहाँ से आपको इनको ट्राई करके चल लेना है। एस इमरान के बारे में बात करेंगे तो साजिद चीमा है, ये भी आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके देंगे, तो यहाँ से इन्हीं को ट्राई करके चलना। कमरान खान, ये सब देखो, ये सब कमरान खान है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। यू खालिद है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। मोहम्मद नदीम, ये सारे प्लेयर खेलते हुए शायद आपको कमी नजर आएंगे, तो बाकी नीचे से कोई और खास प्लेयर है नहीं। एक प्लेयर आपको और लेना है बैटिंग सेक्शन से, तो आप अब्दुल वाहिद गफ्फार को ट्राई कर सकते हो या फिर ए बेरेंगर को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अभी के लिए क्या करूँगा, ए बेरेंगर के साथ ज़्यादा ज़्यादा प्रीफर करूँगा क्योंकि ये परफॉर्मेंस करके दे सकता है, बट मैं अभी गफ्फार के साथ ही ज़्यादा जाना प्रीफर करने वाला हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से आते हैं तो इकबाल हुसैन, फैजल खान, इमरान आरिफ, मोहम्मद तनवीर, ये चार पिक आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है। अगर आप किसी फैंटेसी ऐप पे अब्दुल वाहिद को भी ले, लेना अगर मतलब ले सकते हो तो इनको भी जरूर ट्राई करके चलना, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है। बाकी यहाँ नीचे से दोनों खेलने वाला नहीं है। और ये चार प्लेयर को क-, ये जो चार प्लेयर है ना भाई साहब, ये तीन प्लेयर को तो आप ग्रैंड लीग में कम से कम एक से दो टीम में कैप्टन जरूर ट्राई करना, कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करना ये तीनों को, ठीक है। ये तीनों आपके लिए अच्छे पिक रहने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन पे आ जाते हैं। मोहम्मद नदीम, नदीम का मैंने आपको स्टैट्स दिखाया है, एक मैच में बंदा चार विकेट निकाल लिया था, बट एक मैच के बेसिस पे हम लोग ट्राई नहीं करेंगे अपनी टीम में। तो यहाँ से फिर अगर मैं देखना चाहूँगा तो यहाँ से देख लो इश्तियाक अहमद हैं, ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके आपको दे सकते हैं।
ठीक है गाइज, तो यहाँ से मैं पहले पिक लूँगा इनको, फिर जैनुल अबिदीन को आप ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पर भाई साहब क्रेडिट इशू आ रहा है, ठीक है, क्रेडिट इशू आ रहा है तो हमको किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। तो यहाँ से अब्दुल वाहिद गफ़ार के प्लेस पे मैं इनको ले लूँगा ए बेरेंगर को, तो हमारे पास क्रेडिट बन जाएगा। आप चाहो तो फिर यहाँ से इमरान यूसुफ को ले सकते हो, लेकिन मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, मोहम्मद नदीम के साथ ही ज़्यादा जाना प्रीफर करने वाला हूँ। तो ये जा कर के अभी हमारी टीम क्रिएट हुई है। अभी देखो टॉस अपडेट आया नहीं है कुछ, तो अभी तक मुझे मालूम नहीं है कि कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से प्लेयर नहीं खेलेंगे, इसलिए बोल रहा हूँ कि फाइनल टीम के लिए आपको हमारे Telegram Channel पे आना ही होगा, क्योंकि वहीं पर फाइनल टीम आपको हमारी मिलने वाली है। इकबाल हुसैन, अब देखो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए किसे आप ट्राई करना है, तो देखो बहुत सारे चॉइसेस हैं, तो पहले चॉइसेस कौन कौन से रहने वाले हैं वो पहले मैं बता देता हूँ। इकबाल हुसैन, मोहम्मद तनवीर, इमरान आरिफ, ठीक है, तो ये सारे आपके चॉइसेस रहने वाले हैं। फैज़ल खान को अगर अभी चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो मैं अभी के लिए देखो कैप्टन दूंगा इकबाल हुसैन को और वाइस कैप्टन इमरान आरिफ को देना ज़्यादा प्रीफर करूँगा। तो चलो यहाँ से पहले हम लोग कर लेते हैं, ठीक है गाइज, इकबाल हुसैन को कैप्टन और इमरान आरिफ को वाइस कैप्टन। तो अभी के लिए अभी हमारी टीम ये रहने वाली है गाइज, ठीक है। तो यहाँ सेव कर लो, अभी फाइनल टीम आपको मैं Telegram पे दे दूंगा। ये हमारी अभी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगा टॉस अपडेट के बाद, वहाँ पर जुड़ना मत भूलिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।